भूपेश भैया के संगे संग चलबो, कांग्रेस पार्टी के संगे संग चलबो। जो कहा वो किया कांग्रेस पार्टी ने, इसीलिए भूपेश है तो भरोसा है एक स्लोगन बना है जो देश में गूंज रहा है। मस्तूरी विधानसभा क्षेत्र से इस बार कांग्रेस पार्टी ऐतिहासिक वोट से जीत हासिल करेगी।
कांग्रेस प्रत्याशियों की सूची जारी हो गई है और बिलासपुर जिले के महत्वपूर्ण सीट मस्तूरी विधानसभा से कांग्रेस ने दिलीप लहरिया को अपना प्रत्याशी बनाया है। दिलीप लहरिया पहले भी चुनाव मस्तूरी से लड़ते आए हैं, वहां से विधायक भी रहे हैं। ऐसे में पार्टी ने उन्हें बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है। लहरिया जी हमारे साथ हैं, सीधे उनसे बात करते हैं। एक बड़ी जिम्मेदारी लहरिया जी मस्तूरी से फिर से कांग्रेस ने आपको दी है।
जी, सबसे पहले आ, हमारे शीर्ष नेतृत्व, हमारे छत्तीसगढ़ के लोकप्रिय मुख्यमंत्री माननीय भूपेश बघेल साहब जी, संगठन के हमारे मुखिया अध्यक्ष जी दीपक बैज साहब जी और प्रदेश के सभी बड़े नेताओं का मैं हृदय से आभार व्यक्त करता हूं कि मेरे ऊपर भरोसा जताते हुए मुझे इस तीसरा मर्तबा कांग्रेस पार्टी से टिकट मिला है। निश्चित तौर पर आ, मस्तूरी विधानसभा क्षेत्र से इस बार कांग्रेस पार्टी ऐतिहासिक वोट से जीत हासिल करेगी और हमारे जो क्षेत्र के मूलभूत सुविधा है उसमें हम खरा उतरते हुए विधानसभा में पहुंचाएंगे उस बात को। चूँकि वर्तमान में जो विधायक हैं डॉक्टर कृष्णमूर्ति बांधे, क्षेत्र के जनता के साथ छलावा किया है, उन्होंने विकास को पीछे ढकेल दिया है और अपना खुद का विकास किया है। उनका खुद का विकास जो जग जाहिर है, क्षेत्र में सैकड़ों एकड़ ज़मीन के साथ और क्रेशर गिट्टी चलाना, माल खोलना, दर्री घाट में फार्म हाउस बनाना, ये उनका अपना खुद का विकास किया है। क्षेत्र के कोई विकास नहीं किया है। जो भी विकास किया है हमारे छत्तीसगढ़ के यशस्वी मुख्यमंत्री जी ने जो भेंट मुलाकात कार्यक्रम में हमने बत्तीस मांग रखे, जिसमें से सोलह मांग को पूरा किए और चालू भी हो गया काम।
लेकिन एक बड़ी चुनौती तो है, क्योंकि पूर्व मंत्री हैं वो, कद्दावर नेता हैं भाजपा के, वर्तमान में विधायक भी मौजूदा रहे हैं वो। ऐसे में एक चुनौती तो है, क्योंकि 2018 का चुनाव का जो परिणाम था वो आपकी सोच के विपरीत आया था, आपकी हार हुई थी।
देखिए, 2018 की बात दूसरा है, चूँकि उस समय बड़े नेता जोगी जी थे और बसपा से अलायंस होके वो चुनाव लड़े, इसमें कुछ ज़्यादा वोट प्रभावित हुआ, वो उस समय चला गया है। अभी हमारा उससे कोई वो चुनौती नहीं है।
बांधी जी के साथ हमारा कोई वो नहीं है। वो बिल्कुल क्षेत्र में हर जनता जहाँ भी जा रहे हैं उनसे पूछा जा रहा है कि जो वादा किए थे आप और जो क्षेत्र में विकास होना था उन्होंने विकास नहीं कर पाए।
अच्छा, लहरिया जी किन मुद्दों को लेकर इस बार Masturi में जाने वाले हैं? क्या कुछ प्राथमिकताएं जो हैं लहरिया जी ने तय की हैं Masturi विधानसभा को लेकर?
जी जी जी, हमने तय किए हैं कि हमारे क्षेत्र के जो भी सड़कें हैं और जो और कुछ मांग है, जैसे कि एनटीपीसी में हमारे मुआवजा जो उनके जो प्रभावित थे, जिनको कुछ नौकरियां देना मिलना था वो नहीं मिल पाए हैं, आदि कई अनेक मुद्दे हैं जिनको हम लेकर जाएंगे। रहा सवाल हमारे मुख्यमंत्री जी का जो योजना है वो पर्याप्त है हमको क्षेत्र में जाने के लिए और हमको चुनाव जीतने के लिए, इसलिए कि जो कहा वो किया कांग्रेस पार्टी ने, इसीलिए भूपेश है तो भरोसा है, एक स्लोगन बना है जो देश में गूंज रहा है।
अच्छा, Masturi से दिलीप लहरिया को लोग कलाकार के तौर पर भी जानते हैं और उस कला का भी लाभ जो है आपको क्षेत्र में मिलता आया है। ऐसे में इस बार वो कलाकार, क्या कुछ तैयारी आपने की है अपने कला के माध्यम से Masturi की जो जनता है उनसे समर्थन हासिल करेंगे? कोई गीत अगर बनाया हो, गुनगुनाना चाहें आप तो बताइए।
जी जी, वैसे भी मैं कलाकार तो हूँ और कला कभी आ, कम नहीं होता है ना भाई, आ, इसलिए क्षेत्र में जहाँ भी जाता हूँ, अभी माता रानी के जगराता में जा रहा हूँ तो वहाँ भी माता रानी की प्रस्तुति भजन करता हूँ। और उसी क्रम में जैसे हमारे छत्तीसगढ़ के संस्कृति है कि मैं एक झलक सुना भी देता हूँ। मोर छत्तीसगढ़ हे चारों धाम एखर माटी मतरबो, मोर छत्तीसगढ़ हे चारों धाम एखर माटी मतरबो, कमा धमा के अनुप जाबो देश के कोठी ल भरबो, भूपेश भैया के संगे संग चलबो, कांग्रेस पार्टी के संगे संग चलबो।
धन्यवाद। तो ये थे दिलीप लहरिया जी, जिन्होंने जिनको Congress ने Masturi विधानसभा से प्रत्याशी बनाया है। दिलीप लहरिया पहले विधायक भी रहे हैं, कलाकार भी हैं। ऐसे में अपने कला के माध्यम से भी वो इस बार जनता के बीच जाने वाले हैं और Masturi के जनता का समर्थन हासिल करने वाले हैं। कैमरामैन सतीश मिश्रा के साथ जितेंद्र थवाईत, IBC24 Bilaspur.